नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम महाराष्ट्रियन कढ़ी बना के तैयार करेंगे। तो हमने इसके लिए दो कप दही ले लिया है, बिल्कुल गाढ़ी दही ली है, और आधा इंच अदरक, चार पांच हरी मिर्च और चार पांच लहसुन की कलियां लेकर हम इसे पहले दरदरा कूट लेते हैं। अब दही लेंगे और उसमें डालेंगे दो चम्मच बेसन और इसे अच्छी तरह मिक्स करेंगे, इसमें कोई लम्स ना हो। और बिल्कुल ताज़ी दही ली है हमने, आप चाहे तो थोड़ी खट्टी दही भी ले सकते हैं। एक कप पानी डालेंगे, इसे मिक्स करेंगे। तो देखिए अच्छी तरह मिक्स हो चुका है। अब कढ़ाई में दो चम्मच तेल गर्म करेंगे, इसमें तेल ज़्यादा नहीं लगता है। और आधा चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा डालेंगे, इसे क्रैकल होने देंगे। दो पिंच हींग डालेंगे और जो कूट के रखा था हरी मिर्च, अदरक, लहसुन, उसे डाल देते हैं। कुछ कड़ी पत्ते और एक लाल मिर्च डालेंगे। इसे हम हल्का सा भून लेते हैं ताकि इसका कच्चापन चला जाए। वन फोर चम्मच हमने हल्दी डाल दिया है। इसके बाद ये दही डाल दिया है। एक कप पानी और डाल देते हैं क्योंकि ये अभी और गाढ़ा था। आपको जितना गाढ़ा रखना है, पतला रखना है, उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, मिक्स कर देते हैं। इसे हम लगातार चलाते हुए दस मिनट तक पकाएंगे। तो हम लो फ्लेम पे पकाएंगे। इसे हमें लगातार चलाते रहना है वरना ये ऊपर आता है और गिर सकता है। तो देखिए दस मिनट हो चुका है, कढ़ी हमारी बनके रेडी है। अब हम इसमें धनिया पत्ती डाल देते हैं। बहुत ही टेस्टी कढ़ी बनके तैयार हुई है। तो आप भी इसी तरह कढ़ी बनाएं, बहुत टेस्टी कढ़ी बनके तैयार होती है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।